लाखों बच्चे नए आयोग गठित होने का इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि इसी के बाद यूपी टेट की परीक्षा और यूपी टेट की परीक्षा के बाद नई शिक्षक भर्ती की संभावनाएं बन सकती हैं। यहाँ पर हाईकोर्ट की सख्ती को देखते हुए आयोग के जल्द गठन की उम्मीद है और साथ ही साथ अटल आवासीय विद्यालयों में भी नए आयोग से ही से भी भर्ती कराने का प्रस्ताव है। यहाँ पर कहा जा रहा है कि उच्च शिक्षा विभाग से लेकर माध्यमिक, बेसिक, प्राविधिक, व्यावसायिक शिक्षा विभाग एवं अल्पसंख्यक कल्याण व वक्फ विभाग में शिक्षकों एवं प्राचार्यों, प्रधानाचार्यों के चयन के लिए प्रस्तावित उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग को 24 जुलाई से पहले अस्तित्व में आ सकता है। शासन ने 2 मई को 12 सदस्यीय समिति का गठन करते हुए आयोग के अधिनियम 2019 में संशोधित करते हुए नया ड्राफ्ट तैयार करने के निर्देश दिए थे। सूत्रों के अनुसार समिति ने संशोधित मसौदे को अंतरिम रूप देते हुए अपनी संस्तुति शासन को भेज दी है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 4 जून और 17 दिसंबर 2020 को हुई बैठकों और 3 जनवरी और 15 मार्च और 4 अप्रैल, मतलब कई बार इसको पेश किया गया है सीएम साहब के सामने, इसमें कुछ संशोधन के निर्देश दिए गए थे और ये नए प्रावधान शामिल करते हुए नए आयोग के विधेयक का नया ड्राफ्ट हिंदी व अंग्रेजी में तैयार किया गया है। नया ड्राफ्ट जो है और वर्तमान अधिनियम का तुलनात्मक विवरण भी तैयार कर लिया गया है। इस बीच नए आयोग को लेकर हाईकोर्ट के सख्त रुख को देखते हुए 24 जुलाई से पहले अधिसूचना जारी होने की उम्मीद जताई जा रही है, क्योंकि महेंद्र सिंह एवं तीन अन्य की ओर से दायर याचिका की सुनवाई 24 जुलाई को होनी है। नए आयोग का मुख्यालय उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के एलनगंज मुख्यालय में ही रखने पर सहमति बनी है। इसके अलावा आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि अटल आवासीय जो विद्यालय हैं इसकी भी भर्ती इसी से होगी। इसके अलावा यहाँ पर कहा जा रहा है कि शिक्षा सेवा चयन आयोग कराएगा यूपी टेट। ये बात तो पहले से ही तय है कि जब नया आयोग बनेगा तो सारी परीक्षाएं यही कराएंगी जो भी टीचिंग से रिलेटेड होंगी। इसके पहले ये भर्ती पीएनपी के द्वारा कराई जाती थी, जो आपकी डीएलएड की परीक्षाएं आयोजित कराता है। पीएनपी यानी परीक्षा नियामक प्राधिकारी, प्रयागराज से परीक्षा कराई जाती थी। तो यहाँ पर अभी आपको थोड़ा सा और इंतज़ार करना पड़ेगा। जुलाई में वैसे भी प्रस्तावित है कि मतलब और कितना ही लेट होगा, जुलाई में अस्तित्व में आ ही जाएगा। इसके अलावा जूनियर हाई स्कूलों के प्राइमरी में भर्ती पर अभी रोक लगी हुई है। काफ़ी समय पहले, लगभग साल भर पहले ये परीक्षा हुई थी और अभी इसकी नियुक्ति लोगों को नहीं मिल पाई। इस वीडियो में इतना ही। जैसे ही कोई महत्वपूर्ण अपडेट आएगी हम आपको सूचित करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को ऑन करके रखिएगा।